आप सभी ने केले के फूल तो देखा होगा, मुझे नहीं पता कि आपके स्टेट में ये मिलता है कि नहीं। हमारे नॉर्थ ईस्ट में ये बहुत आसान तरीके से मिल जाता है। तो आज मैं इसकी सब्ज़ी नहीं बल्कि आपके साथ एक चटनी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसका सब्ज़ी का रेसिपी ऑलरेडी मेरे चैनल में अपलोडेड है। इसको मैंने दाल के साथ भी बनाकर एक बार दिखाया था और गुणों का ख़जाना है ये। इसमें बहुत अधिक मात्रा में आयरन मिलता है, इसीलिए कभी भी आपको हीमोग्लोबिन की कमी नहीं होगी। तो जो लोग नॉन वेज नहीं खाते हैं उनके लिए तो ये बहुत ही अच्छा एक सोर्स है विटामिन और मिनरल्स के लिए। और सबसे पहले तो मैंने इसका छिलका बाहर का निकाल लिया था, जितना भी जो सख्त छिलका है ना उसको हमको निकाल लेना, बस बीच का जो नरम हिस्सा है ना उसको हमको रखना है। तो इसको बड़े बड़े पीसेस में मैंने काट लिया और ये कढ़ाई ज़्यादा मैं यूज़ नहीं करती हूँ तो इसमें मैं इसको बॉईल करूँगी। तो इसका जो है ना ये जो रस निकल रहा है तो ये कढ़ाई में लग जाता है, तो साफ़ करने में थोड़ा प्रॉब्लम होता है। तो ये कढ़ाई मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ बोल के इसमें मैं बॉईल करूँगी। आप चाहे तो कुकर में भी इसको बॉईल कर सकते हैं। तो एक से दो सीटी लगा लीजिए कुकर में तो हो जाएगा। तो मैंने इसमें अच्छे से पानी डाल दिया। पानी डालकर इसको मैं गैस के ऊपर चढ़ा दूँगी बॉईल होने के लिए। और ये जो चटनी की रेसिपी है ना, ये बहुत ही सिंपल है, बहुत ही गुणकारी भी है और इसको बनाकर आप फ्रिज में स्टोर करके रख दीजिएगा और हफ्ते भर तक इसको आप आराम से खा सकते हैं। तो देखिए इसको मैंने पहले तो गैस पे चढ़ा दिया था कढ़ाई में ही, तो मुझे लगा कि इसको पकने में काफ़ी टाइम लगेगा, तो इसीलिए फिर मैंने इसको कुकर में डाल दिया। तो कुकर में भी डालने से क्या होता है ना कि इसको धोने में थोड़ा मुश्किल हो जाता है। ये कुकर भी मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करती हूँ, तो इसी कुकर में मैं इसको डाल डाल दूँगी। और डालने के बाद मैं बस दो सीटी लगा दूँगी। नमक मैंने अभी तक नहीं डाला है इसमें, और दो सीटी लगने के बाद ही ये बढ़िया से पक जाएगा। ये देखिए प्रेशर निकलने दीजिएगा, उसके बाद इसको आप निकाल कर ठंडा कर लीजिएगा। तो मैंने इस बर्तन में इसको निकाल कर रख लिया और ठंडा होने के लिए छोड़ दिया। केले के फूल का पकोड़ा भी बनता है, इसका सब्ज़ी बनता है, इसको हम दाल से भी बना सकते हैं, सब्ज़ी के साथ मिक्स करके बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा ये हेल्दी होता है, तो आप भी इसको अपने डाइट में ज़रूर शामिल कीजिएगा। और चटनी की रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए इस मिक्सर ग्राइंडर जार में अभी अभी मैंने ग्रीन चिली सॉस बनाया था, तो मैंने इसको धोया नहीं, तो इसी जार में ही मैं इसको पीस लूँगी। ये ठंडा हो चुका था और अब मैं इसी जार में इसको पीस लूँगी। और ग्रीन चिली सॉस का भी रेसिपी मैंने पहले अपलोड करके रखा है, इसलिए आज जब मैंने बनाया था तो मैंने इसका वीडियो शूट नहीं किया। तो अगर आप देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में इसका वीडियो अपलोडेड है ग्रीन चिली सॉस का। तो आप क्या करेंगे, एक कढ़ाई में मैंने डाल दिया, थोड़ा सा ज़्यादा ही तेल लिया है, सरसों तेल थोड़ा ज़्यादा लिया है, और उसको अच्छे से गर्म होने देंगे। और जो मैंने केले के फूल का जो पेस्ट बना लिया था, पेस्ट को इसमें हम डाल देंगे। डालने के बाद इसको हम अच्छे से फ्राई करेंगे।
ये देखिए, इसको हमने डाल दिया और इसमें ज़्यादा कुछ हम चीज़ ऐड नहीं करेंगे, बस दो तीन चीज़ ही इसमें ऐड करेंगे। इसमें मैं डाल दूँगी हल्दी, नमक और कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर। आप चाहे तो जिंजर गार्लिक का पेस्ट भी इसमें डाल सकते हैं तो और स्वाद बढ़ जाएगा। तो ये देखिए, इसको मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया और मिक्स करने के बाद इसको हम अंत तक एकदम लो फ्लेम में ही पकाएंगे। तो स्वाद अनुसार मैंने नमक डाल दिया, थोड़ा सा हल्दी डाल दिया और ये डाल दिया कश्मीरी रेड चिली पाउडर, इससे कलर अच्छा आएगा। और अगर आप चाहें तो इसमें हरी मिर्ची भी ऐड कर सकते हैं। केले का जो फूल है ये हमारे Digestive health के लिए अच्छा है, डायबिटीज़ के लिए बहुत अच्छा है, कोलेस्ट्रॉल लेवल को रेगुलेट करके रखता है, immune system के लिए अच्छा है। इसमें बहुत अधिक मात्रा में magnesium पाया जाता है, इसीलिए ये anxiety लेवल को भी कंट्रोल करके रखता है। ये वेट मैनेजमेंट के लिए भी बहुत अच्छा है क्योंकि इसमें बहुत अधिक मात्रा में fiber पाया जाता है। तो ये देखिए, मैंने एकदम आँच कम करके 10-15 मिनट तक इसको अच्छे से पका लिया था। पकाने के बाद इसका देखिए कलर भी चेंज हो गया और थोड़ा रिड्यूस हो गया है। तो ये है काशुंदी, इसको हम काशुंदी बोलते हैं। ये है मस्टर्ड सॉस। तो इसको आप थोड़ा मस्टर्ड सॉस इसमें थोड़ा सा ऐड कर दीजिएगा, 2-3 बड़े चम्मच, तो इससे इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। तो बस इसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। मिक्स करने के बाद हमारा ये Healthy Chutney बनकर बिल्कुल रेडी था। और जैसे ठंडा हो जाए तो इसको हम क्या करेंगे, एक बॉटल में स्टोर करके रख देंगे और फ्रिज में इसको रख दीजिएगा और हफ्ते भर तक इसको आराम से आप गरम चावल के साथ या रोटी पूरी पराठे के साथ भी इसको खा सकते हैं। तो आशा करती हूँ आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। बहुत बहुत धन्यवाद मेरे इस वीडियो को देखने के लिए।